देर स्टुडेंट आज की या वीडियो बीए फर्स्टियर के सिकेंड समस्टर वाले स्टुडेंट के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है जो भी हमारे बीए सिकेंड समस्टर यानि की दुतिय समस्टर के स्टुडेंट है जिनका सब्जेक्ट जियोग्राफी यानि कि objective question आने वाले उनकी परिच्छा में उनके लिए ये वीडियो बहुत ही महत्पूर है क्योंकि आज किस वीडियो जितने भी question होंगे वो mcq-based पर होंगे कुछ university ऐसे हैं जहां पर objective आने की बहुत प्रश्ण पोचे जाते हैं तो चली बिना देरी कोई वीडियो वो शुरू करते हैं और subject आपका भुगोल है geography प्रश्ण पत्र का नाम है ठीक है प्रश्ण पत्र क्या नाम है human geography यनि की मानो भुगोल तो आज कि इस वीडियों का पहला प्रश्ण है कि देखे एक नंबर यह उपार्टेट नहीं था इसलिए हम दो से सुरू कर रहे हैं कि निम्न देशों में सिकिफ देश में जनसंख्या का सरवधिक घनत्तों है मतलब कोश्चिन कही रहा कि कौन सा देश है इसमें सब्सेज़ादा जनसंख्या है इस समय ठीक है तो इससे पहले सब्सेज़ादा अप्रेल 2023 के रिकार्ड के मुताबिक अप्रेल से पहले सब्सेज़ाद जनसंख्या वाला देश चाइना यानि की चीन था लेकिन अप्रेल 2023 के रिकार्ड के मुताबिक उसके बाद से ठीक है भारत दुनिया भरका सब्सेज़ादा जनसंख्या वाला देश बन गया है इफ लेस यूप में जाया जाता है इसका सबसे प्रमुक कारण कौंसा है इसका प्रमुख कारण है द्यान रखेंगे बहुत प्रमुख प्रशन आप सभी के लिए तस प्रश्न का सही जवाब होगा option number गा त्रिके जेल वाइविए अनकूलता की शलिए अगला प्रश्न देखते हैं अगला प्रश्न है कि उत्री अमेरिका में जनसंख्या का सबसे अधिग घणत मतबड उत्र अमीरिका जनसंख्या का सब सबसे अधिक घनत पाया जाता है किस एरिया में ये फिर किस दिशा में ये कोशन पूछा किस तटपर सही इसका उत्तर होगा सबसे अधिक जनसंग्या घनत जो है वो पूर्बी तटपर है अमेरिका में ध्यान रखेंगे सही जब आपका होगा अगला प्रस्ट है कि हिम वो पर सबसे ज्यादा प्ड़ा है वो है यूरोप ध्यान लक्तेगे प्रमुख प्रश्ण आपके परिछ्छा के लिए ठीक है अगला प्रश्ण है कि प्रवसं सिद्धांथ का प्रतिपादन निम्न मेंसे कौन से दो ने किया है तो प्रवसंडों सिद्धांथ है इसकасти प् सही जबाब खा होगा ध्यान रखेंगे अगला प्रश्ण प्रस्थ है कि निम्न में से अफ्थानिय प्रवसन का प्रकार कौन सा है तो इन आपसरों में से जो अफ्थानिय प्रवसन का प्रकार है वो पहला है गाउं से सहर की और दूफरा सहर से गाउं की और और गा नंबर है अन्ता च्छेत्रे प्रवासन क्योंकि ये तीनो सही है इफ ले सही जबाब होगा गहाँ नमबर यहाँ लिखा उपरुक्त में से तीनो सही है अज़ error नमबर सही जबाब होगा यही वाला फलेट करेंगे अगर इसकी प्रवासन को लेगा और उसके आफसर तो यह सिलेट करेंगे अगला प्रश्ण प्रस्तुत है कि ब्रेंड ड्रेंड ब्रेंड नाम की संग्या निम्न में से किस प्रकार के प्रवसन को दी गई है तो ब्रेंड ड्रेंड नाम की संग्या जो है वो उच्च गुड़ वाले बेक्तियों को या फिर द्रवाज च्छे थीवाज है संशकार है उनके लिए थीक है तो सईल्च भविषका गाहनोंबर हो और रखेंगे अगला फिक्यों सभी जन संख्या से सब्सक्राइब को मारी पीul सेंगता ने भारत को जनसंख्या प्रदेशों में किफिका छेत्र सर्वधिक है यह भारत में जनसंख्या प्रदेश कौन सा छेट्र कौन सा एरिया कौन सी अधिक है तो सही जवाब इसका हो जाएगा ध्यान रखेंगे पूर्भी पथार्ज पहाड़ी प्रदेस ठीक gri में जन संख्या प्रदेफ का घंद् तो सब्सक्राइब घंद्ध इसमें प्रदेफ का घंद्ध संख्या अगला प्रश्ण प्रस्टुत है कि भारत में किस जन प्रेश नगर्ई करनंत का प्रतिसत सब से ज्यादा यानी चब्शे अधिक है घर है वो है तमिलाद टट पर सही जवाब घानमबर होगा तमिलाद आपने नाम तो सुना होगा ठीक है जो कि एक प्रदेश है अगला प्रश्ण है कि कि देश की खाद समागरी यानी कि खाने वाले चीज़ जब जनसंख्या बहुत अधिक हो जाती तो उससे क्या ज यह जागते हैं यह leach कि समयष्ण का समाधान हो सकता है किस चीज से तो जना धिक की समस्चा जो इसका जो समाधान हो सकता है अगर आप कर्षी पुनर बेवफ्था करेंगे अच्छे फिकर्षी कहेंगे और दूगी क्यानिक जो आप फैक्ट्री है जो विजनेस है या फिर पंपनी लगाना चाह रहे हैं ठीक है उसमें विकास होगा तो परिवान नियोजन से यानि की परिवार की जो जनसंख्या उसको कंड्रोल करने से ठीक है तो इन सभी सिस समस्चा का समाधान होगा इकले सही जवाब हो जाएगा घानमबर और परियुक्त में से सभी अगला प्रश्ण है कि जनाधिक की समस्चा उत्पन होती है कहां से तो फत्रा नमबर प्रश्ण का सही जवाब हो जाएगा जनाधिक की समस्या है वो जर्म दर बढ़ने वा मत्र घटने से हैं सही जवाब होगा इसका ध्यान नखेंगे पर्मक प्रश्ण हैं बहुत प्रमक प्रश्ण अकला भी है कि भारत का जनसंख्या दर्ष्ट से कौन सा अफ्थान पे टिक और्ट संख्यां का जो गठन किया गया था यह किया गया दो तो भाई पहला भी सामिल है आकार भी है बित्रण भी है और गठन भी है फ्लेश चाही जवाब इसका हो जाएगा उप्रिप्त में से तीनों क्योंकि यह सभी सामिल है अगला प्रश्ण प्रस्तुत है कि जन संख्या नीत 2000 की घुफडा हुई किस्टन में तो जन संख्या नीत दो हजार की जो घुफडा है वह 15 फरोरी 2000 को की गई थी ध्यान रखेंगे यह भी प्रश्ण प्रश्ण है अगला कि जन निम्न में से कौन मानो संसाधन विकास के उद्देशों में सामिल नहीं है ठीक है तो इन में देगे आपसं जो है मानो संसाधन विकास के उद्देश यानि उसका लच्छ एम है उसमें जो सामिल नहीं है वो है प्रुक्त में से सभी क्योंकि इसमें देगे कोई भी उद्देश सामिल नहीं फ्ले सही जबाब घानमबर होगा अगला प्रश्ण है कि निमलिखित में से कौन सा कारक जर्मदर को प्रभावित करता है यानि कि जर इस वाप अगला कि नियुकित में से कौन सा बिरल जन संख्या वाला छेतर नहीं है इन आपसरों में से सफे ज़्यादा विरं जंस्ख्या वाला इन आफ्सरों में से वह है दच्छिड पूरभी एस या ध्यान द्यान रखेंगे माहत्मोन प्रस्ट में माल्थास का सिध्ध संबंदित है तो मालतफ का जो सिध्धान्त है ध्यान रखेंगे वो जन संख्या से संबंदित है इसलिए सही जवाब खानमबर होगा अगला है कि निम्न में से कौन सर्वधिक जनसंख्या वाला नगर है यानि कि प्रदेश है एक तरीकी से बोल सकते हैं सिटी है निम्न में से सर्भधिक जनसंख्या वाला सहर यानि नगर कौन सा है तो आप लोग अच्छे जानते होंगे इन आपसनों में हालाकि इसमें जो आपसनदीगें है उसी सब्सके उतर देना है तो इन आपसनों में जो सब्से ज्यादा सब्धिक जनसंख्या वाला यह वह जर्वव में जल से सब्सकंग में सब्से नीचे तो मानोन go नवार नंब्र अगNa my जबता है तो सही जबाव हो जाएगा थिए पुरूप प्रश्ण हुआए। आध्याज़क जाएगा त्यादंबर अप्रेया कई अगला और पृस्ती फुट्म है कि नमलकेतर hayets कौन foreign निम्लिकित में से कौन भारत दोहजार गेरा के तेन सर्वधिक जनसंख्या वाले राज्यों का सही और रोही करम है मतलब सब्सक्राइब कर सकते हैं तो सबसे पहले आपका आज आएगा जाएगा जहां से सुनेंगे मद्ध प्रदेश कौन सा मद्ध प्रदेश उसके बाद आ जाएगा का कॉमा कर देंगे है ठीक है अगर आया तो इसी तरह क्या अशन होंगे ठीक है जुए भू आपको बताना होक navy सोगा विहार होगा बंगाल होगा उफ्र अगले आपको कुछ आफेंक चीए उत्तरप्रदेश महाराष्ट बिहार महाराष्ट बिहार बंगार मद्ध प्रदेश बंगार विहार हिएए जब सुबस्थे उनकारथ यहां पर आपको यही वाला प्रमित कर ले तावी की बात है ठीक है अगला की भात में कुल कितनी जन जातियां है बहुत ही प्रमुक और बहुत ही कॉमन कोश्चिन आपको जानना भी चाहिए था कर नहीं पता है तो जान लीजिए आज सबसे जान जातिया निवास करती है तो भारत का ऐसा कौन सा प्रदेश है जिसमें सबसे ज्यादा जन जातिया जो है निवास करती है तो उस प्रदेश का नाम है मद्द प्रदेश बहुत ही पॉपलर और बहुत ही कॉमन कोश्चिन है शायद अभी आता आपको नहीं पता रहा होगा यह आपके आने वाले फ्यूचर के लिए अगर आपके किसी कंपेटिफन एक्जाम की तैयारी कर रहे है आई एस पीसी यास में ठीक है या फिर टीचिंग लाइन में फिर सतकारी गोर्मेंट तो उसके लिए भी बहुत ही महत्पूर प्रशन है ठीक है अगला प्रशन है कि भारत के किस राज में सफ़े अधिक जन जाती है निवास करती है मद्द प्रदेश में अगला है कि ग्रामिड बस्तियों में में मखुरूप से किस परकार के बेहुसाएं पाया जाते है मतब ग्रामिड टैनी गाव में रहने वाले जो लोग होते हैं उनका जो मुख्य बेहुसाय होता है वह किस रेणि का स्रेणिक का प्राथमिक श्रेणि का है इसले है साई ज़inka हो जबाप का नंबर हो जाएगे न नहीं दके अग्याय अग्ला पस्टफ है कि प्रती का लेजुआ का भिला होता थिक है इसमें बहुतерш प्रजातियां जिनके तोचा रंग पेले होते हैं ठीक ठीक है को टुल प्रत्ता कि जंजाट से सम्बंदी थे heut इश्मो का रहने का घर है réponse कopen नंबर होगा अगला प्रस्तुत है कि मसाई एक आदिम जंजात ही है कौन सी तो मसाई एक आदिम जंजात ही है ध्यान रखेंगे वो है तंजानिया की ठीक है तंजानिया की घान नंबर सही जबाब होगा अगला प्रस्तुत है कि निम्रिकित में से कौन से जंजात काला हारी मरुफ्थल से सम्मंदित है तो उसका नाम बुस्मैन जंजात त्यान रखेंगे अगला प्रश्ण है कि काला सब्द का पिर्योग किया जाता है किस चीछ के लिए सोरी काल सब्द का काल सब्द का पिर्योग जो है किस लिए किया जाता है तो इन अप्सनों में से जो काल सब्द का पिर्योग कीरगिच के तंबु के लिए किया जाता है सही जबाब घानमबर होगा अगला कि एशिया टूंडा के विशेष्टा वाले लोगों के समो को जाना जाता है ठीक है किस प्रकार जाना जाता है तो समल लीजिये आज से उत्तर आप लोग ये जाना जाता है गोहते ही मात्मोर प्रस्ण है अपके एक्जाम के लिए ठीक है और कई बार आभी चुका है समोई समोई ठीक है समोई सही जबाब होगा अगला कि गोल गधेडा उत्सो किस जन्जात में मनाया जाता है तो एक फेस्टिबल टाइप का होता है उनका अलब अपना रियत रिवाज है तो गोल गधेडा उत्सो जो है वो भील जन्जात में मनाया जाता है सही जबाब खानमबर होगा बहुत ही प्रमुक प्रश्ण है अगला कि बट काही बिवाज की विवस्था किस जन्जात में होती है तो बट काही बिवाज की जो विवस्था है वो होती है थारू जनजात में सही जबाब खानमबर होगा अगला की फालू का कपड़ा कौन पहनता है ठीक है भील सही जबाब घाओगा भील पहनते हैं अगला की बापला किस जनजात में बिवाह कहलाता है तो जे ये आपका विम्पला है थीके बापला है बापला यह संथाल आधान एक संधाल जंजात में बिवाया क err कहलाता है का नमबर सभाब होगा अगला की कारील किस राज्णीत में आ ही तो कारील जो कृसी यह विश्जक त्यक कि हृष्ट है फोसी मिश्श्था विश्था जो है वह चेत्रों का रोटेशन करना सही जवाब खानमबर होगा जहां रखेंगे ठीक है तो आज किस वीडियों करें आपको पचास कोश्चन बताएं उससे दोचार ज्यादा ही रहोंगे तो काफी ज्यादा आपको प्रशन का उत्तर मालीज आपको नहीं मालूम है आज किस वीडियो में इतना है पीडिया आपको चाहिए विद एंसर तो कमेंट बॉक्स में आप लोग पूछ सकते हैं प्लस टेलिग्राम वट्सप पर जॉइन होके आप मैसेज करके भी ले सकते हैं और मिलते हैं आप